हेलो दोस्तों, जैसा कि हम आपको बता ही रहे थे कि आपका यूपी टेट का एग्ज़ाम होने वाला है बहुत जल्द, तो देखिए आज आपके लिए notification आ भी चुका है कि आपका एग्ज़ाम कब होगा और आपके जो form है कब से आपके ऑनलाइन होने लगेंगे, आप कब से आवेदन कर सकते हैं, ये सारा अपडेट आज आ चुका है। तो हम आपसे पहले भी कह रहे थे, इसीलिए हमने आपकी तैयारियाँ स्टार्ट भी कर दी थी। तो यदि आपने तैयारी नहीं स्टार्ट की थी तो आप भी कर दीजिए, अब भी कोई देर नहीं है। तो जानते हैं दोस्तों क्या है परीक्षा की तिथि, और उससे पहले दोस्तों मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि हमारा जो चैनल है यानी कि Shree Guru ACADEMY, जो आपका चैनल नहीं एक परिवार है और परिवार पे बहुत ही बेहतर तरीके से आपको एजुकेशन दी जाती है। यहाँ पर आप यूपी टेट, सी टेट, किसी भी शिक्षक भर्ती एग्ज़ाम की बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी वाले बटन को दबा दीजिए। तो यहाँ पर आप आज देख सकते हैं कि आज के न्यूज़पेपर में ये विज्ञप्ति निकली है कि आपका सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज टीटी परीक्षा 2020 के लिए प्रस्ताव शासन को एक बार फिर, एक बार तो प्रस्ताव भेजा जा चुका है, लेकिन आज यानी कि सोमवार के लिए आज दोबारा से प्रस्ताव भेजा जा रहा है। ठीक है, इसमें अक्टूबर के प्रथम हफ्ते से परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन लेने और दिसंबर के पहले हफ्ते में परीक्षा कराए जाने की तैयारियों का जिक्र किया गया है। तो आप देख सकते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है वो कब से हो सकता है दोस्तों, तो ध्यान रखिए अक्टूबर के प्रथम सप्ताह से। कब से? अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में आपके ऑनलाइन आवेदन होने लगेंगे। और दोस्तों दिसंबर के पहले हफ्ते में यानी कि दिसंबर में आपका परीक्षा हो जाएगी। दोस्तों इसकी तैयारियां बहुत ही ज़ोरों शोरों पर चल रही हैं और संभावना जताई गई है कि पिछली बार के टीटी परीक्षा से अधिक अभ्यर्थी इस बार के टीटी में एडमिट होंगे, मतलब परीक्षा देंगे। तो आप सभी लोग जानते हैं, आगे इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं अभी आपके लिए दिखाने वाला हूं। उससे पहले आप थोड़ा सा इसको जान लीजिए कि अक्टूबर के पहले हफ्ते में ऑनलाइन आवेदन लेने पर दिसंबर की परीक्षा कराने की तैयारी 10 लाख से अधिक अभ्यर्थी इस बार एग्जाम दे सकते हैं दोस्तों। तो काफ़ी टफ कंपटीशन हो सकता है, लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट ये है कि क्या आपका नेगेटिव मार्किंग होगा, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा अभी। ठीक है, या तो इसमें बात करते हैं कि इसके पूर्व सचिव सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने दो बार शासन को प्रस्ताव भेजा था। देख सकते हैं कि सरकार को दो बार प्रस्ताव भेजा गया है, लेकिन अभी तक कोई भी उस पर प्रतिक्रिया नहीं की गई है। इस बार टीटी विलंब से हो रही है, ऐसे में कम से कम 10 लाख परीक्षार्थियों के शामिल होने की संभावना है दोस्तों।
सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि कोविड 19 को देखते हुए परीक्षा के दौरान विशेष एहतियात बरतना होगा, इसकी भी तैयारी पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। उन्होंने बताया कि शासन को परीक्षा के लिए प्रस्ताव भेजा जाएगा, वहां से मंजूरी मिलने के बाद ऑनलाइन आवेदन सहित अन्य प्रक्रियाएं शुरू होंगी। उन्होंने कहा कि पूरी कोशिश है कि परीक्षा समय से संपन्न हो जाए और उसका रिजल्ट भी शीघ्र ही घोषित हो जाए। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आप सभी जो जो भी आपके माइंड में कन्फ्यूजन थी, लेकिन एक कन्फ्यूजन रह गई होगी कि क्या सर हमारा जो एग्ज़ाम है उसमें निगेटिव मार्किंग हो सकती है या फिर आपका सेक्शनल कट ऑफ हो सकता है। तो उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा, ये तो आपका तब क्लियर होगा जब आपका notification आ जाएगा, ठीक है, यानी कि जब आपके फॉर्म ऑनलाइन होना स्टार्ट हो जाएंगे तब आपका पता लग जाएगा कि आपका निगेटिव मार्किंग होगा या नहीं होगा। लेकिन अभी तक तो नहीं हुआ है। अभी तक जितने भी एग्ज़ाम्स हुए हैं आ, किसी भी ईयर का, यानी कि चाहे 2018 का हो, चाहे 19 का हो, चाहे आपका किसी भी ईयर का एग्ज़ाम हो, टेट का किसी में भी निगेटिव मार्किंग नहीं थी, सेक्शनल नहीं था, लेकिन आगे का कुछ कह नहीं सकते दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी और वीडियो अच्छी लगी हो, आपको हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और दोस्तों अपने भाई बहनों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो, ठीक है, और घंटी वाले बटन को दबा दीजिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, लेकिन फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बेहतर शिक्षा और बेहतर परिणाम। तो बाय बाय दोस्तों।